Hey guys, my name is Anuradha. Welcome to our channel GK Guidance and Knowledge. Happy morning to all of you. कैसी है मेरी जीके फैमिली? आई होप सभी अच्छे होंगे। अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रखिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज दो दो स्पेशल डेज हैं और दोनों ही इंडिया के लिए सबसे ज़्यादा स्पेशल हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला डे कौन सा है? सद्भावना दिवस। ये हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, इनका नाम है राजीव गांधी। आई होप इनको सभी जानते होंगे। ये 40 साल की उम्र में प्राइम मिनिस्टर बन गए थे इंडिया के। ये आज तक के सबसे यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। इनके बर्थ एनिवर्सरी के रूप में सद्भावना दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। ये ऐसे प्राइम मिनिस्टर हैं हमारे देश के जिन्होंने हमारे देश की डेवलपमेंट के अंदर बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है। यही थे जिन्होंने न्यू एजुकेशन पॉलिसी 1986 के अंदर प्रेजेंट की थी और ये और उसे इम्प्लीमेंट किया था और उसी के अंदर जवाहर नवोदय विद्यालय हैं उनकी स्थापना की गई थी। इनका एसोसिएशन किया गया था किसके द्वारा? लिट्टे की एक लेडी बॉम्बर के द्वारा। और ये सब क्यों हुआ? बिकॉज़ पहले जब अंग्रेज राज करते थे तो वो उस टाइम पे लोगों को जो गुलाम बना के रखते थे उनको अलग अलग जगह पर ले जाते थे। तो हमारे तमिलनाडु से काफ़ी सारे लोग हैं जिन्हें श्रीलंका ले जाया गया था। श्रीलंका में उनसे काम करवाया गया और काफ़ी सारी पीढ़ियों तक जब वो वहीं रहे तो वहीं पे सेटल हो गए। लेकिन काफ़ी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसीज़ लाई गई जिसके द्वारा श्रीलंका की गवर्नमेंट के द्वारा। इस वजह से वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टेररिस्ट ग्रुप बन गए और, और इन सबको रोकने के लिए हमारे देश के जो प्राइम मिनिस्टर थे राजीव गांधी, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा हेल्प की थी उस गवर्नमेंट की। इसी वजह से इनका जब ये तमिलनाडु के अंदर एक फंक्शन के अंदर गए हुए थे तब इनका एसोसिएशन किया गया, जो कि हमारे लिए बहुत बड़ा लॉस था। अब देखते हैं अगला डे कौन सा है। इंडियन अक्षय ऊर्जा डे या फिर इंटरनेशनल अक्षय ऊर्जा डे या फिर इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी डे। काफ़ी ज़्यादा नाम हो गए ना, ये तीनों इसी के नाम है। आई थिंक रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में तो मुझे कुछ बताने की ज़रूरत है ही नहीं, बहुत सा कुछ है रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में, हर रोज़ हम सुनते रहते हैं। हमारे एनवायरनमेंट को बचाने के लिए रिन्यूएबल एनर्जी एक बेस्ट तरीका है। इससे हम हमारी एनर्जी सिक्योरिटी को भी सिक्योर कर पाएंगे और काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा भी होगा। इससे हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर भी कोई ज़्यादा लॉस नहीं होता है। रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज कौन कौन से हैं? विंड है, एयर है, सन है, जियोथर्मल हीट है। ये काफ़ी सारे ऐसे सोर्सेज हैं जिनको हम यूज़ कर सकते हैं और ये ऐसे सोर्सेज हैं जो अपने आप ही रिवर्स हो जाते हैं, इनको बार बार कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती। जबकि हम जो फॉसिल फ्यूल्स यूज़ करते हैं उनको बनने के लिए काफ़ी सालों लग जाते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने ज़्यादातर इन्वायरमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है उनको डिस्कस करने की कोशिश की है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। कल के क्वेश्चन के साथ में शुरुआत करेंगे। एक्सरसाइज कोंकण 2021 एक ये नेवल एक्सरसाइज है। ये किस किस के बीच में होती है? इंडिया और यूएसए, ब्रिटेन, फ्रांस, कजाकिस्तान। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ब्रिटेन। इसके बारे में देख लेते हैं। इंडियन नेवी की तरफ से आईएनएस टाबर जो है वो इसके अंदर पार्टिसिपेट करने वाले हैं और ब्रिटेन की तरफ से वेस्टमिनिस्टर हैं। इसको देख लेते हैं। इंग्लैंड के अंदर ये होने वाली है। इंग्लैंड के पोर्ट पे हमारा आईएनएस टाबर है वो पहुंच गया है। और ये एनुअल बायलेटरल ड्रिल है जिसका नाम दिया गया है एक्सरसाइज कोंकण 2021। इसको ध्यान में रखिएगा।
ये 2004 से ही शुरुआत हुई थी इसकी, मतलब कि काफ़ी पुरानी एक्सरसाइज है जो अभी तक चलती रही है। और ये एनुअल बायलेटरल एक्सरसाइज है, मतलब कि हर साल होने वाली एक्सरसाइज है कि दोनों ही कंट्रीज़ की जो नेवी है उनके बीच में इंटरऑपरेबिलिटी, सिनर्जी और कोऑपरेशन बढ़ाया जा सके। रिसेंटली ऑपरेशन खुकरी, जो एक तरह का चाकू होता है, उसके नाम पे इस ऑपरेशन का नाम रखा गया था। इस ऑपरेशन के ऊपर एक बुक है वो रिलीज़ हुई है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए ऑपरेशन खुकरी के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमें बताने में से कौन से स्टेटमेंट वो करेक्ट है। ऑपरेशन खुकरी एक यूनिक मल्टीनेशनल ऑपरेशन है, United Nation Assistance Mission in Sierra Leone, इसे इन शॉर्ट हम U N A M S I L बुलाते हैं। ऑपरेशन का एम क्या था ताकि ब्रेक किया जा सके जो लगातार दो मंथ से चल रही थी सीज, किसके द्वारा लीड की जा रही थी वो आर्म्ड कैडर्स के revolutionary united front, R U F बुलाते हैं इसे इन शॉर्ट। तो इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है? फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों, फिर दोनों में से कोई नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, बिकॉज दोनों के दोनों स्टेटमेंट वो करेक्ट है। C D S general Bipin Rawat हैं, उन्होंने इसको प्रेजेंट किया इस बुक को, इसका नाम रखा गया है ऑपरेशन खुकरी। और इसको किसके द्वारा ऑथर किया गया है? मेजर जनरल राजपाल पूनिया, दामिनी पूनिया, उन दोनों ने इसे लिखा है। इसकी हाईलाइट क्या है कि इसके अंदर जो आर्मी का सक्सेसफुल रेस्क्यू मिशन था सीरा लियोन के अंदर, उसके जो यूनाइटेड नेशन का एक पार्ट था, और इसके अंदर हमारी जो इंडियन आर्मी है उसकी तरफ से United Nations peace keeping mission के अंदर इन्हें इंक्लूड किया गया था। ये सन 2000 की बात थी। सीरा लियोन वेस्ट अफ्रीका के अंदर लोकेटेड है। इसके अंदर सिविल स्ट्रिप चल रही थी, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिली थी, जिसकी वजह से इस ऑपरेशन के अंदर इन्होंने काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस की। इनके ऊपर दो बार हमला किया गया और ये उसके बाद में भी खड़े रहे और दो सौ तैंतीस, two hundred and thirty three soldiers के साथ ये वापस आए थे। और इसके अंदर गोरखा रेजिमेंट है वो भी शामिल थी। इसमें इसके बारे में क्या कहा जाता है, जो हमारे पहले फील्ड मार्शल थे जिनका नाम था सैम मानेकशॉ, इंडियन आर्मी से बिलोंग करते थे। इनका कहना था कि अगर एक इंसान कहता कि वो मरने से नहीं डरता है तो उसके पीछे दो ही रीज़न हो सकते हैं, या तो वो झूठ बोल रहा है या फिर वो गोरखा है। तो गोरखा इतने खतरनाक और इतने ज़्यादा मोस्ट पावरफुल माने जाते हैं, इसके बारे में आप समझ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, यूनियन कैबिनेट इसने रिसेंटली अप्रूवल दे दिया है एमओयू साइन करने के लिए, किसके बीच में? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जिसे हम जीएसआई बुलाते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस और कौन सी ऐसी कंट्री है जिसके साथ में कोऑपरेशन किया जा रहा है जियोलॉजी की फील्ड के अंदर। हमारे ऑप्शन है बांग्लादेश, यूएसए, वियतनाम, चाइना। हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा B, it's USA. Union cabinet ने ये अप्रूवल दे दिया है। इसके अंदर आइडेंटिफाई किया जाएगा कि कौन कौन से एरियाज जिनके अंदर हम पार्टिसिपेट करने वाले हैं वो कौन कौन से हैं। डेवलपमेंट की जाएगी, जियोलॉजिकल नॉलेज की रिसर्च की जाएगी, किसके किसके लिए, geological, tectonic environment and post colonial magmatism कहाँ पे की जाएगी, इंडिया एशिया कॉलोनियल मार्जिन के अंदर। और इसके अंदर जियोलॉजिकल जियोलॉजिकल हिस्ट्री है उसके बारे में भी पता चल लगाया जाएगा। और टेक्टोनिक्स हैं ईस्टर्न हिमालयन सिंटेक्सेस के अंदर, वहाँ पे भी इसके बारे में डिटेल निकाली जाएगी। कॉपरेशन है कौन कौन से फील्ड में हो रहा है, रीजनल जियोलॉजिकल, जियोकेमिकल, पेट्रोकेमिकल और मल्टी आइसोटोपिक स्टडीज़ की जाएंगी किससे रिलेटेड, ताकि जो पोस्ट कॉलोनियल मैग्नेटिज्म बेल्ट्स बनी हैं लद्दाख प्लूटॉन्स के अंदर, उनके बारे में इसके बारे में डिटेल निकाली जाएगी।
फिर अगला क्वेश्चन है, आर्मी ने ऑर्गेनाइज किया है 400 किलोमीटर, इसका नाम रखा गया है जज्बा ए तिरंगा। ये रैली मैराथन है, ये कहाँ, कौन सी यूनियन टेरिटरी या फिर स्टेट से शुरू हुई है? जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर मेघालय। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ए, ये जम्मू एंड कश्मीर से शुरू हुई है। जम्मू एंड कश्मीर में इसकी शुरुआत की गई है। इसके अंदर 400 किलोमीटर रनिंग की जाएगी। जज्बा ए तिरंगा इसका नाम दिया गया है। इस इवेंट के अंदर जो मेजर जनरल राजीव पुरी हैं और उनके साथ में और भी उनके मिलिट्री पर्सनल हैं, वो साथ में मिलकर उन्होंने फ्लैग ऑफ किया है। और इसके अंदर 300 ट्रूप्स हैं, वो रनिंग करेंगे और अपने हाथ में तिरंगा लेकर चलेंगे एलओसी के पास में। और इस रनिंग के दौरान ब्रदरहुड है, भाईचारा है, उसको बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। ये झंडा है हर यूनिट के अंदर एक दूसरे सोल्जर्स को भेज दिया जाएगा और ऐसे ही ये आगे बढ़ता जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, कंसिडर करना है इन सभी स्टेटमेंट को किसके रेफरेंस में आयुष्मान भारत के बारे में बताना है। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है और ये ministry of health and family welfare के द्वारा लॉन्च की गई है सितंबर 2018 के अंदर। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट वो करेक्ट है? फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों या फिर दोनों में से कोई नहीं। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, बिकॉज दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि जो काफ़ी ज़्यादा 2 करोड़ के आसपास लोग हैं जो हॉस्पिटल के अंदर जाना चाहते हैं आयुष्मान भारत मिशन के साथ में, और आयुष्मान भारत है वो कवर करता है ten point ten point seven four crore vulnerable families को। It means 53 crore beneficiaries होंगे इसके इसके अंदर इंक्लूड। एक फैमिली के अंदर 5 लोगों को माना गया है। तो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, ये इसका पूरा नाम है, जिसे इन शॉर्ट हम पी एम जे ए वाई बुलाते हैं। ये एक नेशनल हेल्थ इंश्योरेंस है, इसके अंदर 5 लाख रुपीज़ तक की फ्री एक्सेस प्रोवाइड की जा रही है इतने तक की। और इसके अंदर जो जो बॉटम 50% है कंट्री के अंदर बेनिफिशरीज है उनको इंक्लूड किया गया है जो लो इनकम कमाते हैं। और इसके अंदर जो लोग हैं वो क्या कर सकते हैं, वो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी तीनों ही तरह की जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ हैं उनको ले सकते हैं। ये स्कीम है, ये एडमिनिस्टर की जाती है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के द्वारा। तो अगला क्वेश्चन कंसिडर करना है इन सभी स्टेटमेंट को किसके रिस्पेक्ट में intergovernmental science policy platform on biodiversity and ecosystem services, जिसे इन शॉर्ट हम आई पी बी ई एस बुलाते हैं। ये एक यूनाइटेड नेशन की स्पेशल एजेंसी है जिसका फोकस है बायोडाइवर्सिटी और इकोसिस्टम सर्विसेज के ऊपर। इसके सेक्रेटरीट हैं वो आई बी पी एस के किसके द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है ये बताना हमें। फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों, फिर दोनों में से कोई नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ए, बिकॉज फर्स्ट स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है। ये यूएन की कोई भी स्पेशलाइज एजेंसी नहीं है। यूएन के 6 ऑर्गन है, 6 स्पेशलाइज एजेंसीज हैं। अगर आपको उनके बारे में बताएं तो उनको कमेंट सेक्शन के अंदर आप बता सकते हैं। Intergovernmental science policy platform on biodiversity and ecosystem services, ये एक इंडिपेंडेंट इंटरगवर्नमेंटल बॉडी है जो कि इस्टेब्लिश की गई है स्टेट्स के द्वारा। इसका ऑब्जेक्टिव है ताकि स्ट्रेंथन किया जा सके साइंस पॉलिसी को, ताकि इंटरफेस है वो बायोडाइवर्सिटी का, इकोसिस्टम सर्विसेज का, उसका कंजर्वेशन किया जा सके और सस्टेनेबल यूज़ किया जा सके। इसको बनाया गया था पनामा सिटी के अंदर 21 अप्रैल 2012 को। इसके अंदर 94 गवर्नमेंट्स हैं वो शामिल हुई थी। ये यूनाइटेड नेशन की कोई स्पेशल बॉडी नहीं है, लेकिन फिर भी यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा इसके सेक्रेटरी हैं वो प्रोवाइड किए जाते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, कंसिडर करना है इन सभी स्टेटमेंट को किसके रेफरेंस में north eastern regional agriculture marketing corporation limited, जिसे हम N E R A M A C बुलाते हैं।
ये एक सेंट्रल पब्लिक सेक्शन इंटरप्राइज है जो किसके अंदर काम करता है? Ministry of agriculture and farmer welfare के अंदर। Cabinet committee on economic affairs, जिसे हम इन शॉर्ट सी सी ई ए बुलाते हैं, उसने रिसेंटली अप्रूव किया है रिवाइवल पैकेज को, जो कि है seventy seven point four five crore का। इसके अंदर north eastern regional agriculture marketing corporation limited के लिए, जिसे हम in short N E R A M A C बुलाते हैं। इसमें से कौन सी स्टेटमेंट वो करेक्ट है ये बताना है। फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों, फिर दोनों में से कोई नहीं। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, बिकॉज सेकंड स्टेटमेंट है वही करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि ये ministry of agriculture and farmer welfare के अंदर नहीं आती है। इसको देखते हैं। Cabinet committee on economic affairs ने जो रिसेंटली 77.45 करोड़ का रिवाइवल पैकेज अप्रूव किया है, उसके अंदर 17 करोड़ हैं वो उनको यूज़ किया जाएगा फंड बेस्ड सपोर्ट प्रोवाइड करवाने के लिए, जबकि 60.45 करोड़ रुपीज़ हैं उनको non fund based support provide करवाने के लिए यूज़ किया जाएगा। North eastern regional agriculture marketing corporation limited ये एक सेंट्रल पब्लिक ये एक सेंट्रल पब्लिक सेक्शन इंटरप्राइज है जो कि काम करता है ministry of development of north eastern region, जिसे M M D O N E R बुलाते हैं। ये रिवाइवल पैकेज है, ये हेल्प करेगा प्रोवाइड करवाने में better farming facilities, training farmers को क्लस्टर के लिए, और जो ऑर्गेनिक सीड्स हैं और फर्टिलाइज़र हैं वो प्रोवाइड की जाएंगे। फिर अगला क्वेश्चन है राचित, ये मैकेनिज्म है, ये रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिला है। ये मैकेनिज्म किससे रिलेटेड है? इंटरनेशनल फाइनेंस से, पब्लिक प्लास्टिक पॉल्यूशन से, क्लाइमेट चेंज से, या फिर अफगान पीस प्रोसेस से। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, ये क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है। पेरिस एग्रीमेंट के अंदर कंट्रीज हैं वो सबमिट, उन्होंने सबमिट किया था एक इंटेंडेड नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन ताकि रिड्यूस किया जा सके ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को, बिजनेस एज यूजुअल सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए। इस फ्रेमवर्क के अंदर एक्सपेक्ट किया जा रहा है हर कंट्री से कि वो सबमिट करेंगे, इन्हेंस करेंगे जो अपनी नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस हैं हर पाँच साल के लिए रिचत के अंदर, ताकि हमारे जो कंट्रीज़ के एम्बिशंस हैं मिटिगेट करने के लिए क्लाइमेट चेंज उनको इन्हेंस किया जा सके। और इसे ये प्रोसेस है, इसे इनफॉर्मली कहा जाता है रचित मैकेनिज्म। कॉप ट्वेंटी वन के अंदर जो कमिट किया गया था उसको इन्हेंस करने की कोशिश की जा रही है कॉप ट्वेंटी सिक्स के अंदर। फिर अगला क्वेश्चन है कंसिडर करना है इस स्टेटमेंट को किसके रेफरेंस में नेट जीरो एमिशन के बारे में बताना है। एक ऐसी कंडीशन है जहाँ पे जो कंट्रीज़ हैं उनका एमिशन जीरो हो जाता है और इसके अंदर जो इंडस्ट्रियल लेवल है उसके बेस रेंज माना गया है। इंडिया इसने इंडिया ने अभी तक कमिट नहीं किया है नेट जीरो टाइमलाइन के लिए। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है वो करेक्ट है? फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों, फिर दोनों में से कोई नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, बिकॉज सेकंड स्टेटमेंट है वो करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट है इनकरेक्ट है। जैसा कि हम जानते हैं कि नेट जीरो एमिशन क्या कहलाता है। नेट जीरो एमिशन वो होता है कि जितना हम कार्बन का एमिशन करते हैं उतना ही उसको हम ऑब्जर्व कर लेते हैं इन्वायरमेंट से, उसे नेट जीरो एमिशन कहते हैं, ना कि उसको टोटल जीरो कर देना। इसे कार्बन न्यूट्रलिटी भी बुलाया जाता है।
एमिशन को नेट ज़ीरो करने के लिए दो तरीकों का यूज़ किया जाता है। एक तो ग्रीन हाउस गैसेस का अब्जॉर्प्शन किया जाता है और दूसरा रिमूवल किया जाता है। अब्जॉर्प्शन है वो करना आसान होता है क्योंकि हम उसके अंदर सिंक करते हैं, हम फॉरेस्ट का यूज़ करते हैं ताकि उसको हटाया जा सके। और दूसरा यूज़ है वो एक फ्यूट, उसके ऊपर जो उसको फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी की ज़रूरत होती है, जैसे कि कार्बन कैप्चर और स्टोरेज है। कार्बन एमिशन है वो सिर्फ ज़ीरो नहीं हो सकता, उसको हम नेगेटिव भी कर सकते हैं। जैसे इसका भूटान सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, वो जितना वो एमिट करते हैं उससे ज़्यादा तो वो अब्सॉर्ब कर लेते हैं एनवायरनमेंट के अंदर से। इंडिया के अंदर अभी तक कोई भी ऐसा नहीं है, कोई भी ऐसी टाइमलाइन फिक्स नहीं की गई है कि ये हम कब तक ख़त्म करेंगे, जबकि चाइना के अंदर 2060 तक की टाइमलाइन दी गई है। As I told you before, India third biggest emitter है ग्रीन हाउस गैसेस का, किसके बाद में? यूएस और चाइना के बाद में। काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं जिनके अंदर जैसे कि यूके है, फ्रांस है, उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा स्टेप उठाए हैं, अपना जो टारगेट है वो सेट किया है नेट ज़ीरो एमिशन की, वो मिडल ऑफ द सेंचुरी मतलब कि 2050 तक ख़त्म कर देंगे, कम कर देंगे अपने जो एनवायरनमेंट के ऊपर जो हमारा नेट ज़ीरो एमिशन होता है उसको उतना ही एब्जॉर्ब कर लेंगे, नेट ज़ीरो कार्बन एमिशन करेंगे। यूरोपियन यूनियन भी इसी के ऊपर काम कर रही है और उसके अंदर जैसे कि कनाडा है, साउथ कोरिया है, जापान है, जर्मनी है, वो भी इसके साथ में मिलकर कमिट कर चुके हैं कि वो नेट ज़ीरो करेंगे फ्यूचर में जाकर। फिर अगला क्वेश्चन है, कंसिडर करना है इन सभी स्टेटमेंट को किसके बारे में, सिविल सर्विसेज। ये आपका फेवरेट टॉपिक है, काफ़ी लोगों की आंखों में चमक आ गई होगी इसको देख के। चलिए देखते हैं इसके अंदर। इसके अंदर कहा जा रहा है कि एक separate IAS civil service exam centre Leh Ladakh के अंदर बनाया जाएगा। फिर दूसरी स्टेटमेंट है, मॉनेटरी इंसेंटिव्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं जिनका नाम दिया गया है special allowances for A I S officers जो कि बिलोंग करते हैं नॉर्थ ईस्टर्न कैडर से, जब वो ए आई एस के अंदर काम कर रहे होंगे। ये प्रोवाइड की जाएगी जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के अंदर काम करेंगे। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों, फिर दोनों में से कोई नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, बिकॉज दोनों की दोनों स्टेटमेंट वो करेक्ट है। UPSC पहली बार एक एग्जामिनेशन सेंटर लेह के अंदर बनाने जा रही है और इसी साल इसके अंदर ऑपरेट किया जाएगा। फर्स्ट टाइम एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा जो प्रीलिमिनरी एग्जाम है 2021 का, जो कि 10 अक्टूबर को आने वाला है। और ये डिसीजन क्यों लिया गया है? क्योंकि ये जो लद्दाख के यूथ हैं उन्होंने काफ़ी बार डिमांड की है कि उनको डिफ़िकल्टी होती है एग्जामिनेशन सेंटर तक पहुँचने के लिए, क्योंकि उनको ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तो ये होती है कि वहाँ का जो वेदर कंडीशन है वो इतनी अच्छी और इतनी फेवरेबल नहीं रहती है कि वो हमेशा एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुँच पाएँ। और अगर वो एयर का रूट यूज़ करते हैं तो वो भी बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है, अफोर्डेबल नहीं हो पाता है काफ़ी ज़्यादा बच्चों के लिए। फिर अगला क्वेश्चन है, pineapple based agro forestry traditionally ये पार्टिसिपेट ये प्रैक्टिस है किसके द्वारा की जाती है, कौन सी ट्राइब के द्वारा की जाती है इंडिया के अंदर? हमारे ऑप्शन है हमार, बोडो, सिंधी, संथाल। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ए, इसका आंसर है हमार। इसको देख लेते हैं। Pineapple based agro forestry traditional practice की जाती है हमार ट्राइब के द्वारा, जो कि साउथ ईस्टर्न आसाम के अंदर की जाती है। ये सस्टेनेबल और अल्टरनेटिव है किसकी? झूम कल्टीवेशन की। ये झूम कल्टीवेशन क्या होता है? ये पहले किया जाता था, अगर आपको ध्यान हो तो बचपन में हमारे क्लासेस हैं उनके अंदर हमने पढ़ा भी होगा।
झूम कल्टीवेशन की वजह से काफ़ी ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी लॉस होता है। वो क्यों होता है? क्योंकि ये एक जगह पे पेड़ वगैरह काटते थे और वहाँ पे कल्टीवेशन करते थे, उसके बाद में दूसरी जगह जाते थे, वहाँ पे भी जितना भी डाइवर्सिटी होती थी, पेड़ वगैरह थे, उनको हटाकर फिर वहाँ पे खेती करते थे और ऐसे ही इनका चलता रहता था। उस वजह से हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता था, हमारे क्लाइमेट चेंज के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है इसके ऊपर। झूम कल्टीवेशन को स्वीडन एग्रीकल्चर के नाम से भी जाना जाता है। ये कहाँ पे कहाँ होती थी? नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के अंदर ये प्रैक्टिस की जाती है। इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम ये होती थी कि सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाती थी, सीवियर सॉइल इरोजन हो सकता था, एग्रोनॉमिक प्रोडक्टिविटी है वो भी कम हो जाती थी, मतलब कि हमारी फसल की पैदावार है वो कम हो जाती थी। इसी वजह से नॉर्थ ईस्ट इंडिया और काफ़ी ज़्यादा एशियन कंट्रीज़ हैं, साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं, उनके अंदर शिफ्ट किया जा रहा है। वो इसकी जो एग्रो फॉरेस्ट्री है उसके ऊपर ध्यान दे रही है झूम खेती से हटकर, जो कि हाई वैल्यू क्रॉपिंग सिस्टम के अंदर काम करती है। ये ट्रेडिशनल झूम खेती की प्रैक्टिस है उससे काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। पाइनएप्पल एग्रो फॉरेस्ट्री सिस्टम, इसे हम पी ए एफ एस बुलाते हैं। ये डोमिनेंट यूज़ किया जाता है इंडियन ईस्टर्न हिमालय के अंदर और काफ़ी ज़्यादा एशिया के पार्ट्स हैं जिनके अंदर यूज़ किया जाता है। मोस्टली एसोसिएशन होता है इसका मल्टीपर्पज़ ट्रीज़ के साथ में। ये वो क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको देना है। यूनियन कैबिनेट ने रिसेंटली अप्रूव कर दिया है एमओयू साइन करने के लिए नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को, जो कि इंडिया से है, और दूसरी कौन सी कंट्री है, ताकि जो डिजास्टर मैनेजमेंट की फील्ड है, डिजास्टर मैनेजमेंट करने के लिए, रेजिलेंस करने के लिए और मिटिगेशन करने के लिए, डिजास्टर के साथ में डिजास्टर की मैनेजमेंट करने के लिए, रेजिलेंस करने के लिए और उसे मिटिगेट करने के लिए, तो इस फील्ड के अंदर किसने एमओयू साइन किया है इंडिया के साथ में? चाइना, बांग्लादेश, नेपाल, ईरान। इसका आंसर आपको देना है कमेंट सेक्शन के अंदर। So this is it for today. Thank you for listening. Don't forget to like and subscribe. Also provide your suggestions to improve. जय हिंद, जय भारत।